Hi friends, good evening, एक बाफे से स्वागत है आपका ये SPAC solution में देखिए इस वीडियो में हम लोग बिहार जीके का आठवा लेक्चर डिसकस करने वाले हैं और इसमें देखिए हम लोग बिहार में उद्योग एवं निर्मान से संबंदित 30 में है तो पुर्ण प्रस्न को करने वाले हैं और यहां से प्रस्न जो है वो हमेशा VPC में पूछा जाता है तो ये 30 नहीं बलकि 50 प्रस्न के बराबर हो जाता है क्योंकि मैं प्रतेक प्रस्न के उपर discussion करते चलता हूँ उसका explain भी करते चलता हूँ तो साथ लेक्चर जो है वो पहले ही upload कर दिया गया है नहीं देखिया है तो आप playlist में जा करके देख सकते हैं तो वीडियो अच्छा लगेगा तो please like जरूर कर दिजेगा और जितना आपके पास whatsapp group है उसमें share भी जरूर कर दिया किजिए तो चलिए देखते हैं पहला प्रस्ण क्या है शुरू करने से पहले चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा और इस bell icon को जरूर प्रेज कीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो का notification आपको time to time मिलता रहे है और हमारे टेलिग्राम गूर्प को जोईन कीजिए है मारे निर्मित वस्तूओ की मांग जो है ओ घट रही है कि बढ़ रही है कि इस्तिर है या कोई मांग नहीं हो रही है अब जूट से संबंदि जो है यहाँ परशन पुछा गया है अब यहाँ पर पुछा यह जारा है कि पर्यावरन只 Ebola क्षन कारक है उसमें जूट से बने जोभी स जो भी वस्त हुए है तो उसकी मांग क्या घट रही है या बढ़ रही है तो देखिए इसका सही जो एंसर है option B इसकी मांग जो है ओ बढ़ रही है जूट से देखिए पैकेजिंग का जो समान होता है जैसे बोरी ये सब जो है ओ जूट से बनाया जाता है कुछ कपड़े भी जो है इस तरह के बनाया जाते है मोटे मोटे जो कपड़े होते है ओ जो है ओ जूट से बनाया जाते है ओके तो इसका मांग जो है ओ लागातार मार्केट में बढ़ रहा है नेक्षे बिहार में रासायनिक उरवर्रक का सबसे बड़ा उपक्रम कहां इस्तित है और इस तरह क प्रस्त जो है ऑग पूछा जाता है देख़े बिहार में यहाप पूछा जा रहा है पर्टिलाइजर कर्पोरेशन की एकाई है गरोनिय में और रोहतास में आप यहापई देख सकते हैं को अपने रोहतास रोहतास और रोहतास से भी कई प्रस्न पुछा गया है हमेशा पूछा जाता है रोहतास में एक जगह है अमजोर ओके अमजोर में पाईराइट फॉस्पेस्ट एंड केमिकल लिमिटेट के स्थापना के अंदर सरकार के द्वारा जो है ओ की गई है ओके तो ये भी आपको निगम को सरकारी कमपनी के रूप में इस्थापित किया गया बिहार राज चीनी निगम इसको सरकारी कमपनी के रूप में इस्थापित किया गया था कब इसकी स्थापना सरकारी कमपनी के रूप में इसका सही एंसर है option D 1974 में 1974 में बिहार राज चीनी निगम को सरकारी कमपनी के रूप में जो है वो अस्तापित किया गया था और देखिए जब चीनी मिल जो है जो बिहार राज चीनी निगम है इसमें सरकारी कमपनी के रूप में जब मानेता प्राप्थ हो रहा था तो प्रथम चरन में जो है वो किसको किसको मानेता मिला था प्रथम चरन में बानामान प्रम्चरन में इसको मानेता मिला था 1976 इस्वी में तो ये भी आपको याद रखनी है नेक्शन निम्न कत्नों पर विचार कीजिए अब यहाँ पर दिया हुआ है कुछ ओप्सन यहाँ पर दिया हुआ है और हम लोगों को चुनना है कौन सही है और कौन गलत है पहला है बिहार में पूर्णिया, कटिहार, किसंगंज, अररिया, इत्यादी जिले, जूट उत्पादत के लिए परसीध रहे हैं पूर्णिया जिला या कटिहार, किसंगंज, अररिया ये सब जो जिले हैं ये जूट उत्पादन के लिए फेमस हैं इसके बाद अप्सन भी है जूट उद् पर चिंद्र कोलकत्ता रहा है ये भी बिलकुल ठीक है इसके बाद है 1948 में बिहार में सरो भारत की तीन परतिसस जूट फैक्टरिया कटिहार तथा समस्तिपूर में स्थापित थी तथा इसका स्थान दूसरा था देखिए यहां पर पुछा जा रहा है कि पूरे भारत में बो हो ठापित थी और इसका स्थान अभारत में सेकन्ड था धा ये भी बिलकुल ठीक है इसके बाद ऑप्संट D है बिहार में अधिक्तम चटकल मिले बंध हो चुकी है यह जो मिल है औज्यादा तर बंध हो चुकी है बिलकुल ठीक है यानि कि ऑप्संट A B C और D चारओ अप् ओके चलिए अगले प्रस्त क्योंड चलते हैं नेक्ट है भारत में सिमेंट उद्योग की सुरुवात कहां से हुई सिमेंट उद्योग की सुरुवात जो है ओ भारत में कहां से हुई है ये पूछा जा रहा है इसका से एंसर है ओप्शन सी बिहार सिमेंट उद्योग की सुरु बाद भारत में बिहार से ही हुई है तो ये बिपीएसी के लिए काफी मेहत्तोपुन हो जाता है बिहार के संदर में और देखिए यहां पे बिहार और जारखन सम्मिलित रुप से एक ही में था 15 नौमबर को बिहार से जारखन जो है अलग हुआ जब ये एक में सम्मिलित था बिहार और जारखन तो उस समय छोटा नागपुर छेतर जो है वो बिहार में ही था तो छोटा नागपुर छेतर जो है वो चुना और ये कोयला ये सब के लिए वो बिख्या थे तो इस कारण से मेटेरियल जो है वो रो मेटेरियल यहां पे उपल तो इस कारण से सिमेंट उद्योग के लिए ये छेतर जो है वो काफी विक्सित था तो इसी कारण से बिहार जो है वो बिहार से ही सिमेंट उद्योग की शुरुवात की गई थी तो इसका सही एंसर होगा option C नेक्ट से बिहार में प्रथम चीनी मिल की स्थापना कब हुई थी इसी तरह का प्रस्ण ज्यादा तर पुछा जाता है कि प्रथम चीनी मिल जो है उसकी स्थापना कहा की गई थी कब की गई थी देखिए सबसे पहले जो है वो चीनी मिल बिहार में 1903 इस्वी में लगाया गय अब देखिए कहां पर यह लगाया गया था ये भी पुछा जा सकता है तो मोतिहारी में लगाया गया था सबसे पहले मोतिहारी में भी एक जगा है जिसका नाम है मरहौरा मरहोरा तो यहाँ पे जो है वो सबसे पहले लगाया गया था चीनी मिल बिहार में और देखे सौतंतरता के पहले बिहार जो है बिहार को देश का चीनी का कटोरा कहा जाता था बहुत ही ज़्यादा जो है ओचीनी का उत्पादन बिहार में होता था बिहार और उत्तरपरदेश में तो बिहार को जो है ओचीनी का कटोरा का आजाता था सौतंत्रा आजादी के पहले ओके नेक्श है भारत में सीमेंट उद्योग की सुरुवात कहां से हुई शुरुवात जो है, वो सिमेंट उद्योग की, ओ स्री, थोड़ा सा पीछे आ गया नेक्ट है रेसम एवं तसर से निर्मित कपड़ा के लिए कौन सा सहर मसहूर है, रेसम ओ और तसर के लिए ठीक है, रेसम और तसर का जो कपड़ा होता है इसके लिए बिहार का कौन सा सहर जो है ओ फेमस है और कई बार यहाँ से भी प्रस्न जो है ओ पूछा जा चुक और भागलपूर को रेसम का सहर भी कहा जाता है इसके अलावा और भी छेत्र हैं जहां पे रेसम और तसर का उत्पादन जो है ओ किया जाता है लेकिन वहां से प्रस्न नहीं पूछा जाता है ज्यादा तर ओप्सन जो होता है ओ ओप्सन में भागल पूरी होता है इसके अलावा छोटे छोटे और भी सहर है जैसे बाका है बाका में भी कुछ प्रखंड है बाका प्रखंड में भी छोटे छोटे जो है उत्पादक छेतर है इसके बाद मुंगेर है जमूई है तो इन छेतरों में भी रोहतास है यहां पे भी तसर और रेसम का उत्पादन जो जो जोए बीहार के भावी बिकास की रूप रेखा को क्या नाम दिया है। main जो है ओ यह में लक्ष्य है ओके next लेश्ट बांस और बेत का उतपादन होता है बांस जो है बंबू इसका और बेत का उतपादन जो है कीश चेतर में किया जाता है बिहार में इसका सेंसर है option D गया और पसिम चंपारन गया में और पसिम चंपारन में जो है इसका बांस और बेत का उत्पादन ज्यादा तर किया जाता है देखे बांस जो है ओ गया और ये जो है पस्चिम चंपारन ओ हिमालाई की तराई से सटा हुआ है तो इस चेतर में जो है हिमालाई की तराई में जो है ओ ज्यादा तर जो है ओ परचूर मात्रा में बां बास और बैच से बने समानों का उत्पादन लगू एवं कुटीर उद्योग के अंतरगत होता है तो ये भी आपको याद रखनी है नेक्स है बिहार के 38 जिलो में कितने ऐसे जिले हैं जहां एक भी ओद्योगिक इकाई नहीं है कितने ऐसे जिले हैं टोटल 38 जिले हैं बिहार में अब 38 जिलो में कौन से कितने ऐसे डिश्टिक हैं जिले हैं जिन में कोई भी ओद्योगिक इकाई नहीं है मतलब कि कोई भी फैक्टरी ये सब जो है ओ नहीं है तो देखे इस तरह के टोटल 10 जिले हैं 10 जिले ऐसे हैं, जहां पर कोई भी ओध्योगिक इकाई, बिहार में नहीं है, अब देखे सबसे ज़्यादा अगर हम लोग बात करें ओध्योगिक इकाई की, तो ओ है पटना में, ओके, पटना में सबसे ज़्यादा है, इसके बाद मुंगेर में, बैगू सराए में, भोझप प्रमंदल नहीं है कोशी प्रमंदल चित्र में निमन कथनों पर विचार किजिए यहां पर आपक्सन दिया हुआ है अब हम लोगों को इन में चुनना है कौन सही है और कौन गलत है पहला है बिहार प्राचिन काल से ही कपड़ा उतपात तथा निर्यात के लिए परसीध रहा ह बिहार जो है वो प्राचिनकाल से ही ancient time से ही कपड़ा उत्पादन और निर्यात के लिए exporting के लिए ये famous रहा है क्या ये सही है ये बिल्कुल ठीक है इसके बाद option B है बिहार में कपड़ा वस्त्र उत्पादन में हतकरगा उत्योग की परधान भूमिका है ये भी बिल्कुल ठी ठीक है इसके बाद प्राचिनकाल से ही बिहार रेसम और तसर से निर्मित कपड़ा के लिए मसुहूर रहा है और अभी जस्ट मेंने आपको बताया कि रेसम और तसर के लिए बिहार का कौन सा छेतर जो है ओफेमस है ये है भागलपूर ओके इसके बाद है option D हस्तकरगा उत् अरवल गया जहानाबाद नवादा पतना और और अंगाबाद इत्यादी है तो यह भी बिल्कुल ठीक है हस्तकरगा जो है उद्योग यहां पे काफी प्रसीद है है इसके बाद देखे option E जो है इसका से एंसर होगा उपर यूगत में से एक से अधिक यानि कि A, B, C और D चा में है सबसे बड़ा जो है ओ सीमेंट का रखाना किस डिस्टिक में है यह पूछा जा रहा है देखे इसका सही जो एंसर हो है option D रोहतास में रोहतास में सबसे बड़ा जो है ओ सीमेंट का रखाना है अब देखे इसका नाम क्या है यह जो है डालमिया जो है डालमिया नगर म इस्थित है रोतास में सबसे बड़ा सिमेंट का रखाना अगर सेकेंड की हम लोग बात करें दूसरा सबसे बड़ा सिमेंट का रखाना तो यह है बंजारी में ओके फर्स्ट में है डालमियान अगर रोतास में और इसके बाद दूसरा जो है बंजारी में नेक्ट बिहार विभाजन के बाद कितने परतिषत उद्योग जारखन राज्य में कोमीले हैं देखे लगभग ज्यादा तर जुए 97% जो है 97 परतिषत जो है उद्योग जारखन में चले गए हैं इसी कारण से बिहार जो है थोड़ा सा पिछड़ा छेत्र कहलाता है पिछड़ा राज्य कहलाता है क्योंकि यहाँ पर कोई भी और द्योगी की काई जो है बड़े बड़े जो भी थे और खनीज जो भी था ओ सारा का सारा जो है ओ जारखन में चला गया है 2000 इसवी में इसका बटवारा हुआ था और इसी समय जो है वो सारा का सारा जो खनीज है और जो भी फैक्ट्रिया और द्योगी केंदर है वो जारखन में चले गए लगबग 97% नेक्स है तंबाकू एवं बेड़ी पत्ता का मुख्य उद्योग केंदर कौन सा है तंबाकू और बेड़ी पत्ता का मुख्य उद्योग केंदर जो है वो कौन सा है इन में से अब देखिए इसका सही जो एंसर है ओप्शन ए मुंगेर में जो है वो सबसे ज्यादा तंबाकू और बेड़ी उत्पादन जो है वो होता है मुख्य उद्योग जो है वो यहीं पे है ओके और देखिए सिगरेट का अगर पूछा जाए तो सिगरेट बनाने का एक बड़ा कर खाना जो है जिसका नाम है इंपिरियल टोबैको कमपनी यह भी मुंगेर में ही है तो इसको भी आपको याद रखना है मुंगेर में कौन सा जगह पर है हो सकता है एक जेक्ट लोकेशन भी पूछ लिया जाए तो मुंगेर में एक जगह है दिवालपूर यही पर जो है यह फैक्टरियां है और में जर्दा का निर्मान होता है तो आपको इसमें कन्फ्यूज नहीं करना है कि मुंगेर में जो है वो किसका निर्मान होता है और मुझभः पूर में किसका निर्मान होता है क्योंकि दोनों जो है वो एक ही टाइप का लगता है जैसे तंबाकू हो गया तो तंबाकू और जर्दा ये दोनों लगबग एक ही टाइप का चीज होता है, नसे के लिए साइद इसका यूच किया जाता है, तो आपको इसमें confused नहीं करना है, नेक्स्ट है चीनी उत्पादन में बिहार का देश में कौन सा स्थान है, चीनी उत्पादन में बिहार जो है ओ भारत में कौन सा अस्थान था, लेकिन यहाँ पे गन्ने की खेती कम होने लगी, उत्पादक तक कम हो गई, इस कारण से गन्ना जो है ओ बहुत ही कम मिलने लगा, कई चीनी मिले जो है ओ बंध हो गई, इस कारण से ये जो है ओ बिहार आठवे अस्थान पे आ गया है चीनी उत्पादन में, अगर हम लोग बात करें तो वर्तमान में बिहार पुल राष्टिये चिनी उत्पादन का मात्र दो परतिसत चिनी ही उत्पादित करता है तो यह भी आपको याद रखना है हो सकता है यहां से भी प्रस्ण पूछ लिया जाए कि कितना परतिसत चिनी जो है ओ भारत बिहार जो ह थापना जो है, ओ कहाँ पे की गई, अभी जस्ट जो है, ओ मैंने आपको बताया है, देखे, इसका सही जो एंसर होगा, ओ क्या होगा, option C जो है, इसका सही एंसर होगा, अब देखे, यहां से exact location भी पूछा जा सकता है, रोहतास नहीं कहके कुछ exact location दिया जा सकता है, जो मैंने आपको बताया है अमजोर ओके अमजोर में तो ये भी आपको याद रखनी है नेक्स है बिहार और दियोगिक प्रोटसाहन नीती 2021 के अंतरगत उद्योगों को कितने प्रतिसत की पूंजी अनुदान की व्योसता है बिहार और द्योगित प्रोत्साहन निती 2011 के अनुसार जो है वो उद्योगों को कितने प्रतिसत कितना प्रसेंट जो है वो पुंजी जो है और अनुदान में दिया जाएगा देखे इसका सही जो एंसर है ओप्शन B 20% अब देखे अलग अलग के लिए अलग अलग चीज़े हैं हो सकता है खूट दे करके पुछा जा सकता है यह अनुदान जो है वो छोटे एवं मंजले उद्योग पर अधिकतम 75 लाग याद राखेंगे आप 75 लाग तथा बड़े उद्योगों पर 5 कडोर है तो आपको याद र जो सिमा है वो है 30 कडोर तो यह भी आपको याद रखनी है इस तरह से कूट में भी पूछा जा सकता है और देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा सा फ्रसरा हूँ क्योंकि मेरा गला खराब है नेक्स है बिहार राज्य में कथा उत्पादन किस जिले में होता है कथा उत्पादन और कथा जो है वो खेर की लकड़ी से प्राप्त किया जाता है खेर के ब्रिक्षे से जो है वो कथा का उत्पादन किया जाता है ओके नेक्स है बिहार में HPCL का उर्वरक सेयंत्र है अभी जस्ट जो है ओ मैंने आपको बताया इसके बारे में बिहार में HPCL का उर्वरक सेयंत् इस्तित है यह जो है ओ बीपीएसी में प्रस ने पूछा जा चुका है कि भारत वैगन लिमिटेट का रेलवेड वैगन प्लांट जो है ओ वियार में कहां इस्तित है देखे इसका सही जो एंसर है ओप्शन भी मुझफरपूर एवं मुकामा में अब देखे इन दोनों में से क ओ प्रस्त में दिया जाता है मुकामा को देता है तो आपको इसे याद रखनी है ओके नेक्ट है बिहार राज में बरौनी में इस्तित तेल सोधक का रखाना किसकी इकाई है तेल सोधक का रखाना जो है बरौनी में है यह जो है ओ किसकी इकाई है किसका यूनिट है यह यह भारतिये तेल निगम का ओके ये भारतिये तेल निगम का तो option D जो है इसका say answer होगा देखिए अब यहां से इस तरह से भी प्रस्न पुछा जा सकता है चलिए अगले प्रस्न में लोग इसको discuss कर लेते हैं बिहार में कहां खाद्य परसंस करन और बनस्पती बनाने का करखाना इस्थित है बिहार में कहां पर जो है ओखाद्य परसंस करन और बनस्पती बनाने का करखाना इस्थित है देखिए इसका say answer है option B पटना और और अंगाबाद में पटना और अंगाबाद छेत्र में जो है वो खाद्य परसंस करन और बनस्पती बनाने का करखाना इस्थित है नेक्स है बिहार में दवाएं बनाने का करखाना जो है ड्रक्स, दवाई जो है जिसको बोलते हैं बिहार के लेंग्वेज में दवा, दवा बनाने का जो करखाना है वो कहां पे इस्थित है देखे इसका सही जो एंसर है ओप्शन A हाजिपूर में दवा बनाने का कारखाना है ओप्शन C इसका सही एंसर होगा और यह जो है अमीर कासीम द्वारा 1763 इसवी में इसके इस्थाप्ना की गई थी तो यह आपको याद रखनी है नेक्स है बिहार में पट्षन उद्योग के कारखाने हैं देखे ज्यादा मैं इसमें एक्स्प्लेन इसलिए नहीं कर रहा हूँ थोड़ा सा मुझे प्रोब्लम है गले में इसकारण से मैं एक्स्प्लेन ज्यादा तर नहीं कर रहा हूँ देखे यह इसका से एंसर है option C कटिहार और समस्तीपूर में कटिहार और समस्तीपूर में जो है ओर पटिशन उद्योग के करखाने है काफी मेहत्तोपूर है सब को आप नोटडाउन कर लेंगे और दो तीन बार दो बार कम से कम वीडियो को आप जरूर देखिएगा एक बार अभी और एक बार जो है ओ एकजाम के पहले या पंदरा दिन दस दिन बाद जो है इस वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि एक प्रस्न तो इससे बिल्कुल आने वाला है नेक्स ले बिहार में चमडा परसंसकरन के उद्योग है अब देखिए इन तीनों में से तीनों ओप्सन दिया जा सकता है या हो सकता है फस्चिम चंपारन दे दे मुझदा पूर एक ही दे या बरोनी दे तो आपको याद रखनी है नेक्स बिहार राज में सराब बनाने का करखाना जो है ओ कहां इस्थित है सराब बनाने का करखाना जो है ओ कहां पे है बिहार में ये है गोपाल गंज, पसिम चमपारन और भागलपूर और रिगा में यहाँ पे जो है सराब बनाने का करखाना है option D जो है इसका सही answer होगा next बिहार राजी में सूत कटाई मिले हैं सूत कटाई की जो मिल होती है यह कहाँ पे है देखे इसका सही answer है भागलपूर, सिवान, पंडौल, गया और मुकामा इन छेत्रों में जो है ओ सूत कटाई की मिले है next बिहार में जूट ट्रेनिंग के अंदर कारे करना प्राराम कर दिया देखे मुझे खुद जो है ओ थोड़ा सा खराब फिल यह इसलिए हो रहा है क्योंकि direct में question और answer पढ़ते जा रहा हूँ लेकिन काफी में है तो पुर्ण है इससे पुछा जाएगा मैं explain उतना नहीं करते चल रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा मुझे problem है इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी बाजी में हूँ बिहार में जूट ट्रेनिंग के अंदर जो है ओ कारे करना प्राराम कर दिया है कहाँ पे जो है ओ जूट ट्रेनिंग के अंदर जो है ओ कारे कर रहा है कहाँ पे मतलब की ये के अंदर जो है ओ खोला गया है ये पुछा जा रहा है देखिए इसका से एंसर है option A फतुआ में फतुआ next बिहार में cigarette का संगठित छेत्र में कार खाना है मैंने आपको बताया कि cigarette का जो कर खाना है ओ बिहार में कहाँ पे है देखिए इसका से एंसर है option C cigarette जो है cigarette का कर खाना ये मुंगेर में है और मुंगेर में राज्य का सबसे बड़ा cigarette बनाने का कर खाना है इस तरह से भी प्रस्न पुछा जा सकता है तो आपको याद रखनी है तो ये था हमारा आज का 30 प्रस्न काफी महत्य पूंट था ये तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक जरूर किजेगा थोड़ा सा मैं ट्रबल में प्रॉब्लम में था इस कारण से मैं उतना explain नहीं किया इसके लिए स्वरी बागी कोशिस करूँगा अगले वीडियो से और भी वेहतर करने का ओगे So thank you